प्रिय विद्यार्थियों, आज हम संचार के बारे में आगे अध्ययन करेंगे। कल हमने संचार के कार्य और महत्व के बारे में अध्ययन किया कि संचार का महत्व हमारे दैनिक जीवन में, हमारे समाज के लिए किस प्रकार आवश्यक है। आज हम बात करेंगे संचार के प्रकारों की, कौन-कौन से प्रकार होते हैं। सबसे पहले संगठनात्मक संचार आता है। संगठनात्मक में दो प्रकार है संगठनात्मक के, औपचारिक संचार और अनौपचारिक संचार। फिर संचार प्रवाह के आधार पर दो प्रकार है, क्षैतिज संचार और समतलीय संचार। फिर माध्यम के आधार पर है तीन प्रकार, श्रव्य, दृश्य और दृश्य श्रव्य दोनों। संचार के प्रकार पर बड़ा प्रश्न भी आता है, छोटा प्रश्न भी आ सकता है। औपचारिक संचार क्या है, अनौपचारिक संचार क्या है, क्षैतिज संचार क्या है, दोनों में अंतर क्या है, तुलना आ सकती है, या संचार के प्रमुख साधनों के बारे में भी आ सकता है, या संचार के प्रमुख प्रकार कौन-कौन से स्पष्ट कीजिए। तो <clears throat> आज हम संचार के प्रकारों का अध्ययन करते हैं। सबसे पहले लेते हैं औपचारिक संचार। औपचारिक व्यवस्था के अंतर्गत संचार में संदेश का संचरण निश्चित रूप में नियोजित किया जाता है, यानी एक योजनाबद्ध तरीके से संचार होता है उसमें। औपचारिक संचार दो रूपों में, लिखित और मौखिक रूप में होता है, परंतु यह किसी संस्था में व्यक्ति के पद या स्तर के आधार पर होता है। यानी कोई संस्था में शीर्ष पर बैठा हुआ व्यक्ति है तो वो योजनाबद्ध तरीके से संचार है वो संप्रेषित करता है। औपचारिक संचार में संस्था के अधिकारी अपने पद या स्थिति के आधार पर विभिन्न नियमों और कार्यविधियों की औपचारिकताओं में बंधे रहते हुए अपने अधीनस्थों को आवश्यक निर्देश देने की स्थिति में संचार का होता है, जिसका एक रूप उचित माध्यम द्वारा विधि संस्था स्तर पर संचार के रूप में सक्रियता बताता है। यानी संस्था में शीर्ष पर अधिकारी बैठा है, वो अपने पद या स्थिति के आधार पर विभिन्न नियमों का, कार्यों का, अपने अधीनस्थ जो लोग हैं उनको आवश्यक दिशा निर्देश देता है, तो उस समय उनके मध्य औपचारिक संचार होता है। औपचारिक संचार की कुछ प्रमुख विशेषताएं हैं जिनके बारे में हम अध्ययन करते हैं। नंबर एक, औपचारिक संचार का मुख्य उद्देश्य संस्थागत उद्देश्यों की प्राप्ति है। यानी कोई संस्था है, उसके मुख्य उद्देश्य है, मूल लक्ष्य है, उसको प्राप्त करना ही उसका प्रमुख उद्देश्य होता है औपचारिक संचार करने का। नंबर दो, औपचारिक व्यवस्था प्राय क्रमबद्ध, सुपरिभाषित एवं नियंत्रित होती है। यानी हमने पहले ही पढ़ा था कि औपचारिक संचार है वो नियोजित होता है, एक संस्था के मध्य होता है, एक अधीनस्थ और शीर्ष पर बैठे हुए अधिकारी के मध्य होता है, तो वो क्रमबद्ध होता है, सुपरिभाषित होता है और नियंत्रित भी होता है। औपचारिक संस्थाओं में सूचनाओं के संचरण का मार्ग सुनियोजित होता है। औपचारिक संचार में त्रुटिपूर्ण सूचनाओं एवं अफवाहों को कोई स्थान नहीं है, क्योंकि पूरी की पूरी एक क्रमबद्ध श्रृंखला चलती है संचार की, तो वो त्रुटि और अफवाह के कोई स्थान ही नहीं रहता है।
औपचारिक संस्थाओं में अधिकारियों के मध्य संबंध भी नियमों, कार्य विधियों एवं कार्य निर्देशों के आधार पर संचरित होते हैं। यानी उससे शीर्ष पर बैठे हुए अधिकारी के और अधीनस्थों के मध्य संबंध कैसे हैं, ये उस औपचारिक संचार पर भी निर्भर करता है। नंबर छः, संवाद संचरण में एकरूपता निहित होती है तथा पक्षपात का कोई महत्व नहीं होता है। यानी पक्षपात नहीं होता है, इनमें एक रूपता होती है, क्योंकि जो संदेश सारी संस्था के लिए है संचार, वो नीचे से ऊपर तक मान्य होता है। अंतिम, औपचारिक संचार में शक्ति एवं अधिकारों का अस्तित्व बना रहता है, अतः अधिकारियों कर्मचारियों के मध्य सम्मान भाव का प्रसार रहता है। यानी एक सहयोग <coughs> और समायोजन की स्थिति है वो दोनों के मध्य रहती है, शीर्ष अधिकारी के और अधीनस्थ अधिकारी के बीच में। अब <coughs> दो नंबर संचार है अनौपचारिक संचार। अनौपचारिक संचार व्यवस्था संप्रेषक या संचारक और प्रापक के मध्य अनौपचारिक संबंधों पर निर्भर करती है। यानी इसमें संबंध भी अनौपचारिक होते हैं, क्योंकि हमने पढ़ा था औपचारिक में तो नियोजित होता है संचार, लेकिन इसमें संप्रेषक कैसा है, कौन है, संचारक कौन है, प्राप्त करने वाला कौन है और उनके मध्य संबंध कैसा है, इस बात पर निर्भर करता है अनौपचारिक संचार। अनौपचारिक संचार अभिव्यक्ति, भाव भंगिमाओं, संकेतों, हाव भावों या मूकता के रूप में व्यक्तिगत या समूह स्तर पर हो सकता है। यानी इसमें भाव भंगिमा, संकेत, हाव भाव मुख्य रूप से संचार सिद्ध करने के माध्यम है, जैसे गर्दन हिलाना, हाथ हिलाना। लीलैंड ब्राडन का कहना है कि अनौपचारिक संचार समय की बचत करता है, इसमें तात्कालिक प्रतिक्रिया संभव है तथा निर्णय के लिए प्रतिपुष्टि प्रदान करता है, तभी यह अधिक प्रभावी रहता है। यानी समय कम लगता है और तात्कालिक प्रतिक्रिया भी इसमें आ जाती है अनौपचारिक संचार में, क्योंकि इसके अंतर्गत सूचनाओं का संचरण त्वरित गति से सही और अफवाह परक दोनों रूपों में भी संभव हो सकता है। हमने उसमें पढ़ा था कि नियोजित होता है, सूचनाएं अफवाह कोई स्थान नहीं होता है, लेकिन अनौपचारिक संचार में दोनों ही बातें हैं, अफवाह भी हो सकती है और सही भी हो सकता है। इसमें औपचारिक संचार की भांति सम्मान, उच्च एवं अधीनस्थ अधिकारियों कोई प्रानुक्रम नहीं होता है। इसमें यह नहीं होता है कि शीर्ष वाला अधिकारी पर बैठा हुआ है वही नीचे वाले अधिकारी को आदेश देता है। इस अनौपचारिक संचार में ऐसा कोई क्रम नहीं होता है, कोई भी किसी को भी <clears throat> संचार है, संदेश है वो दे सकता है। और न ही इसमें नियमों एवं कार्य प्रणाली का कोई बंधन होता है। यानी एक तरह से ये मुक्त संचार है, इसमें कोई भी नियम, बंधन, कार्य प्रणाली इसके निश्चित नहीं होती है।
वास्तविकता यह है कि अनौपचारिक संचार सामान्यतः व्यक्तिगत भिन्नता, अंतर समूह, संस्थागत सदस्यता या सामाजिक घटना के कारण बने समूह के मध्य भी होता है। यानी ये प्रमुख रूप से इसके क्षेत्र है अनौपचारिक संचार के। ऊपर हमने औपचारिक संचार पढ़ा था, उसका क्षेत्र तो था कोई संस्थागत नियोजन, संस्था में होता था, लेकिन इसमें कोई भी समूह है, सामाजिक संगठन है, घटना है, उसमें है वो इसका संचार हो सकता है अनौपचारिक में। <clears throat> अनौपचारिक संचार की प्रमुख विशेषताएँ निम्न प्रकार है। नंबर एक, अनौपचारिक संचार सामान्य मामलों के संपादन में सामूहिक मनोबल को ऊर्जा प्रदान करता है। यानी इसमें इशारे, हाव भाव, संकेत, भाव भंगिमाओं से होता है, तो यह सामूहिक रूप से मनोबल बढ़ाने का काम करता है, एक ऊर्जा प्रदान करता है ये। अनौपचारिक संचार में सूचनाओं के विनिमय में कम समय लगता है। सही है, क्योंकि औपचारिक समाचार में तो शीर्ष स्तर से लेकर निम्न स्तर तक पहुँचने में समय लगता है, लेकिन इसमें क्या होता है, संकेत वगैरह हाव भाव होते हैं, तो इसमें समय है वो कम लगता है। अनौपचारिक संचार में प्रतिपुष्टि सामाजिक अंतःक्रियाओं के बीच तुरंत संभव है, यानी इसमें क्रिया प्रतिक्रिया अंतःक्रिया तुरंत होती है अनौपचारिक संचार में, इसलिए समय कम लगता है, प्रतिपुष्टि बहुत जल्दी मिलती है इसमें। नंबर चार, प्रभावी जनसंपर्क के लिए अनौपचारिक संचार सर्वाधिक उपयोगी है। जनसंपर्क वगैरह करते हैं तो हम देखते हैं हाथ हिलाते हैं, सबको नमस्कार करते हैं, एक एक व्यक्ति को नहीं कहा जा सकता लेकिन पूरे समूह को एक साथ कहा जा सकता है। तो ये एक जनसंपर्क के लिए प्रभावी उपयोगी विधि है अनौपचारिक संचार। अनौपचारिक संचार में नवीन विचारों और सुझावों को प्रोत्साहन मिलता है, यानी इसमें नवीन विचार और सुझाव भी लोगों से लिए जाते हैं और इसको बढ़ावा भी अनौपचारिक संचार के माध्यम से मिलता है। नंबर छः, अनौपचारिक संचार प्रबंधन में एक प्रभावी यंत्र के सदृश कार्य करता है तथा दूसरों की अभिवृत्तियों एवं व्यवहारों को प्रभावित करता है। यानी ये दूसरे लोगों की रुचि है, उनका व्यवहार है, उनको प्रभावित करता है ये। अनौपचारिक संचार में शुद्ध सूचनाओं का संप्रेषण त्वरित गति से होता है, यानी कोई सूचना भेजी जा रही है उसका प्रसारण है वो बहुत तेज गति से होता है, क्योंकि हमने देखा है इसमें कोई क्रमबद्धता नहीं होती है, नीचे से ऊपर तक या ऊपर से नीचे तक कहीं से भी इसमें संचार है वो संप्रेषित किया जा सकता है। अनौपचारिक संचार संबंधों में एकरूपता बनाए रखने, समस्याओं के निवारण में और विलगता की भावना को दूर करने में भी प्रभावी है। यानी संबंधों में एकरूपता आती है क्योंकि संकेत हाव भाव से सबको एक साथ समझाया जाता है। समस्याओं का निवारण भी इसमें किया जाता है। विलगता यानी अलगाव की जो भावना होती है सदस्यों में, समूह में, उसको भी दूर किया जा सकता है। इसमें कोई ये नहीं कह सकता कि उसने मुझे नहीं किया कहा, मुझे इशारा नहीं किया या मुझे समझाया नहीं, मुझे नमस्कार प्रणाम नहीं किया, यानी सबको इसमें एक साथ ही कर दिया जाता है। तो इससे क्या होता है, संबंधों में मजबूती आती है और अलगाववाद की भावना है वो दूर होती है। तो इस तरह से हमने आज दो संचार के प्रकार पढ़े हैं, औपचारिक संचार और अनौपचारिक संचार। अब इन दोनों के प्रश्न यदि दोनों में तुलना करनी आती है तो दोनों की विशेषताएँ और परिभाषा बता देनी है। यदि एक पर टिप्पणी लिखनी आती है तो हम एक पर टिप्पणी लिख करके बता सकते हैं, या अंतर लिखना आता है तो हम दोनों के माध्यम से अंतर बता सकते हैं। तो या विशेषताएँ आती है तो हमने विशेषताओं का अध्ययन भी किया है। तो इस प्रकार से औपचारिक और अनौपचारिक संचार संबंधी कोई भी प्रश्न आता है तो हम इसको, इसका उत्तर है बड़े ही ध्यानपूर्वक लिख सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।